वेलकम टू ग्यानकाडा यूटूब चेनल आपका हारदिक स्वागत है आपके अपने इस यूटूब चेनल ग्यानकाडाबर आज हम बात करेंगे बार्वी के बाद विदेश पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट के बारे में जो स्टूडेंट जिन्होंने बार्वी का एक्जाम दिया है या प्लस्टू पास कर चुके हैं और वो विदेश पढ़ाई करना चाते हैं और उनके लिए क्या-क्या महतो पुरिण जानकारियां इंपोर्टेंट हैं किन-किन बातों को आपको ध्यान में रखना चाहिए या फिर विदेश में पढ़ाई करने के समय आपको क्या-क्या डोकॉमेंट की रिक्वार्मेंट रहेगी, क्या प्रोसेस होता है भार विदेश की उनिसेटी में एडमिशन लेने के लिए complete पुरी डेटेल से आपके सभी क्यूशन को solution आपको यहाँ पर मिल जाएगा पुरा विडियो देखेगा, कहां, कैसे और कब आपको एडमिशन लेना है best scholarship colleges कौन सी हैं विदेश पढ़ाई के लिए complete पुरी बात करेंगे हम, सबसे पहले हम बात करते हैं ERA समस मूंडस जोइंट मास्टर डिगरी यह है एक international study program है जो की यूरोप और बाकी देशों के दुनिया के बीच सहयोग बढ़ाने के लिए European Union द्वारा बनाए गया है यह है program college में joint master डिगरी हासिल करने की इच्छुक सभी छात्रों के लिए ERA समस मूंडस के माद्दिम से उपलब्द हो है ERA समस यूरोप और UK में दी जाने वाली सबसे बड़ी scholarship है जिसमें travel allowance और मासिक भाते सहीत सभी लागतों को cover किया जाता है अर्थात इसमें आपको travel allowance भी दिया जाता है आज तक की कोई भी ऐसी scholarship नहीं है जहां पर आपको travel allowance दिया जाता हो लेकिन ये एक ऐसी scholarship है जिसमें आपको travel allowance और मासिक भाते भी दिये जाएंगे सितंबर के महने में इस program की forum उपलब्द होते है second number की scholarship की बात करेंगे Ontario-Telium यह हर साल साथ वेक्तियों को दिया जाता है जिनोंने अपनी मास्टर की पढ़ाई पूरी कर ली है और अपनी अंतीम दो प्रिक्स्याओं में उससत असी परसेंट या उससे अधिकंग जिसने प्राप्ट किये हैं Ontario-Canada में डॉक्टरेट करने की इच्छुक लोगों के लिए scholarship प्रोग्राम है अगस्त और सिक्तमबर महिने में इस प्रोग्राम के लिए application फोरुम भरे जाते हैं तेसरे नमर की जो scholarship है वो है वारी नियर कैनेडा graduate वानियर कैनेडा graduate उन लोगों को दी जाने वाली scholarship है जो की एक Canadian Institute से National Science Health Research, Engineering Research और Social Science के फिल्ड में डॉक्टरेट की डिगरी प्राप्त करना चाते हैं इसके आविदन जुलाई और अप्र नॉम्बर में होते हैं इसके लिए आप फोरुम भर सकते हैं चोथे नंबर की scholarship है Oxford and Cambridge Society of India सभी सेक्सनिक स्त्रों के चात्रों को आविदन करने के लिए प्रोटसाहित किया जाता है इसका लगसे है Oxford या Cambridge जैसे college में आगे की सिख्षा प्राप्त करने में भारते चात्रों को financial sport देना चातर ध्यान दे कि आविदकों की आयू 30 वर्स होनी चाहिए और इसके लिए माई के महने में आप फोरुम अपलाई कर सकते हैं पांचोई नंबर की जो scholarship है वो है Tata Scholarship Cornell University जो चातर बिना financial देखतों के Cornell University में एडिमसेन लेकर पढ़ना चाते हैं उनके लिए Tata Scholarship Fund डिजाइन किया गया है चातरों को graduation की आवदी के लिए scholarship वार्सिक रूप में दी जाएगी इस प्रोग्राम के लिए चातर अक्टूबर नौंबर के महिने में अपलाई कर सकते हैं और इस scholarship के लिए आप आवेदन जरूर करें ये था आज़स का अपना बहुत important topic कौन-कौन सी university में आपको scholarship मिल सकती है कितना पैसा मिलता है कब अपलाई होते हैं scholarship के forum ऐसी ही महतो परणजान करिया नेमित आपको हमारे यूटूब चेनल पर मिलती रहती है ग्यानकडा यूटूब चेनल पर केरियर, नौकरी, सिक्सा से जुड़ी हुई सभी महतो परणजान करिया नेमित आप लोगों के साथ सेर की जाती है ज्यान कड़ा यूटूब चेनल राज्थान का सबसे बहतरिन स्टेडी मेटियल प्रदान करने वाला प्लेट फोरॉम है हमारा प्रियास है कि हर एक बच्चे को निश्विल्क सिक्षा मिले हर गाउं धानी घर में फ्री ओनलाइन क्लासे हो अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिये नमबर पर संप्रक कर सकते हैं या फिर आप मुझे फेस्टूक इंस्टाग्राम ट्योटर पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक नीचे डिस्रेशन में दिया वा है फेसुप, इस्टाग्राम, ट्योटर पर आपको ऐसी ही महतो प्रणजान करें, नेमित मैं सेर करता रहता हूँ बैंकिंग, फाइनस, इंसुरेंस से जुड़ी हुई, किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे यूटूब चेनल बैंक अड़ा को सब्स्राइब जुरूर करें थेंक्यू सो मच, आपके उजुल भूस्से की कामनाओं के साथ ग्यान कड़ा यूटूब चेनल